हेलो, इस वीडियो में आज हम data validation के बारे में डिटेल में जानेंगे। तो data validation एक बहुत ही अच्छा फीचर्स है। अगर हम वर्कशीट में कुछ गलत लिख देते हैं तो ये data validation फीचर हमें गलती करने से रोकता है। इस फीचर के द्वारा हम अपनी गलती में सुधार कर सकते हैं। Data validation को अब हम यहाँ पे डिटेल में समझेंगे। तो यहाँ पे ये डेटा दिया गया है जिसमें ये नेम है, एज है, जेंडर है, date है, time है। इन सभी में हम data validation लगाएंगे। तो एक एक करके पहले इसमें data validation लगाएंगे। तो सबसे पहले है नेम। तो नेम में हम data validation लगाएंगे। नेम का मतलब ये होता है, कभी-कभी हम करेक्टर लिखते हैं नेम के, जैसे यहाँ पे हम जो करेक्टर लिखेंगे उसकी लिमिट हम यहाँ पे सेट करेंगे। तो यहाँ पे हम सेट करेंगे कि एक से लेके पाँच तक करेक्टर यहाँ पे आए, बाकी करेक्टर अगर पाँच से ज़्यादा करेक्टर यहाँ पे हम लिखें उसको यहाँ पे ये सेल में ना लें। तो यहाँ पे हम data validation लगाएंगे। तो इसको करने के लिए जहाँ पे हमने data validation लगाना है उसको सिलेक्ट करेंगे। ये सिलेक्ट किया हमने। सिलेक्ट करने के बाद डेटा टैब पे जाएंगे, ये डेटा टैब है। इसके बाद यहाँ पे data validation यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये data validation dialogue box यहाँ पे आ जाएगा। इसमें सबसे पहले ये जो टैब है सेटिंग का है, इसके बाद input message ये है, इसके बाद error alert ये है। इनको हम यहाँ पे डिटेल में जानेंगे। तो पहले यहाँ पे सेटिंग में क्या होता है इसको यहाँ पे समझते हैं। सेटिंग में इसके बाद है अलो, इसमें दिया गया है ये मोर बटन है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे ये any value, whole number, decimal, list, date, time, text length और कस्टम। इस वीडियो में हम इन सभी को डिटेल से समझेंगे। तो यहाँ पे हमने नेम के लिए data validation लगानी है, तो यहाँ पे हम इस ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, text length, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये text length यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे डेटा है, डेटा में यहाँ पे ये मोर बटन है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो क्या चाहिए, बिटवीन चाहिए, नॉट बिटवीन चाहिए, इक्वल टू चाहिए, नॉट इक्वल टू चाहिए, ग्रेटर देन चाहिए, लेस देन या ग्रेटर देन इक्वल टू या लेस देन इक्वल टू। तो इसमें कोई भी ऑप्शन हम यहाँ पे ले सकते हैं। जो टेक्स्ट लिखना है वो एक से लेके पाँच करेक्टर का होना चाहिए। तो हम यहाँ पे बिटवीन इसको यूज़ करेंगे। यहाँ पे बिटवीन पे क्लिक किया। बिटवीन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिमिट सेट करेंगे। जैसे यहाँ पे हमने लिखा एक, एक के बाद ये मिनिमम यहाँ पे वन होना चाहिए और मैक्सिमम यहाँ पे ये देखो मैक्सिमम यहाँ पे फाइव, ये फाइव हमने यहाँ पे लिखा।
ये हमने यहाँ पे मिनिमम वन भर दिया और मैक्सिमम फाइव भर दिया कि जो करेक्टर है एक से लेके पाँच तक आए, इससे ज़्यादा करेक्टर जो हम नेम में लिखे वो यहाँ पे ना आए। तो ये हमने यहाँ पे सेट कर दिए। करने के बाद हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। सपोज करो यहाँ पे हमने नेम लिखा अमित। अमित लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो अमित यहाँ पे कोई भी एरर शो नहीं हुई, क्योंकि ये जो करेक्टर है ये देखो एक दो तीन चार, इससे ज़्यादा हम यहाँ पे करेक्टर लिखेंगे। जैसे यहाँ पे लिखा हमने चंदर, इसमें जो है character one two three four five six seven, तो यहाँ पे हमने करेक्टर जो लिखे हैं वो सेवन है। जब हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तो एंटर प्रेस करने पे ये एरर मैसेज यहाँ पे आ गया कि ये जो वैल्यू है यहाँ पे मैच नहीं कर रही है, रीट्राई करो। अगर हम यहाँ पे फाइव से ज़्यादा करेक्टर लिखेंगे तो यहाँ पे एरर मैसेज शो करेगा। तो हम यहाँ पे रीट्राई ये क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम फाइव करेक्टर लिखेंगे। यहाँ पे हमने बिक्की लिखा। बिक्की लिखने के बाद यहाँ पे एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे ये करेक्टर ले लेगा। तो जब भी हम यहाँ पे फाइव करेक्टर से ज़्यादा यहाँ पे कुछ लिखते हैं तो यहाँ पे एरर मैसेज शो हो जाता है। तो जो भी हम यहाँ पे ये जितनी फील्ड हमने सेलेक्ट की थी इसमें जब हम फाइव करेक्टर से ज़्यादा करेक्टर लिखेंगे तो यहाँ पे एरर शो करेगा। अगर हम फाइव करेक्टर या इससे कम करेक्टर यहाँ पे लिखेंगे तो यहाँ पे एरर मैसेज शो नहीं करेगा। तो इस तरह से हम नेम में data validation लगा सकते हैं। इसके बाद इसको यहाँ पे मिटाएंगे। आगे जो यहाँ पे दिए गया है वो है एज। तो एज में भी यहाँ पे हम data validation लगा सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम एज में data validation लगाएंगे कि जिसकी एज यहाँ पे 25 से 50 ईयर है वही यहाँ पे एंटर हो, बाकी यहाँ पे एंटर ना हो, तो हम यहाँ पे data validation लगाएंगे। तो इसको लगाने के लिए हम फील्ड को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। ये देखो यहाँ पे ये इतना हमने सेलेक्ट किया है, यहाँ पे data validation हमने लगाना है। इसके बाद डेटा टैब पे जाएंगे। डेटा टैब पे जाने के बाद data validation यहाँ पे क्लिक करेंगे। data validation पे क्लिक करने के बाद ये data validation डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे सेटिंग टैब है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अलाउ दिया गया है, यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है होल नंबर, तो होल नंबर पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद डेटा में यहाँ पे बिटवीन है, तो यहाँ पे ये देखो ऑप्शन और भी है, यहाँ पे not between, equal to, not equal to, greater than, ये सभी ऑप्शन यहाँ पे है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बिटवीन इसको यूज़ करेंगे। बिटवीन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिया गया है मिनिमम, तो यहाँ पे मिनिमम वैल्यू हम यहाँ पे भरेंगे 25, ये 25 लिखा और यहाँ पे मैक्सिमम दिया गया है, यहाँ पे हम भरेंगे 50। तो यहाँ पे हमने वैल्यू भर दी मिनिमम वैल्यू 25 और मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पे 50 भर दी। तो यहाँ पे हमने मिनिमम वैल्यू 25 रख दी और मैक्सिमम वैल्यू 50 रख दी। तो यहाँ पे हम वही एज एंटर कर सकते हैं जिसकी एज 25 से लेके 50 तक हो। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एज हम एंटर करेंगे। जैसे सपोज करो हमने यहाँ पे एज एंटर की 25, एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे कोई भी एरर मैसेज नहीं आया। जब हम यहाँ पे लिखेंगे 22, एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो यहाँ पे एरर मैसेज आ जाएगा कि ये जो हमने वैल्यू लिखी हुई है ये मैच नहीं कर रही है, और कोई वैल्यू यहाँ पे लिखो तो ये यहाँ पे मैच नहीं कर रही है। अब हम रीट्राई करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे 30, एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे मैच कर रही है। इसके बाद यहाँ पे हम लिखेंगे 55 और जब हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तो एंटर प्रेस करते ही हमारे पास यहाँ पे एरर मैसेज आ जाएगा कि ये जो वैल्यू हमने यहाँ पे भरी हुई है ये यहाँ पे मैच नहीं कर रही है, क्योंकि हमने जो रेंज सेट की हुई है वो 25 से लेके 50 तक यहाँ पे सेट की हुई है, तो इसीलिए ये यहाँ पे एरर मैसेज शो कर रहा है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे रीट्राई करेंगे। यहाँ पे हमने 40 भरा, एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे ये एज आ गई। इसके बाद अगला जो ऑप्शन है उसको यूज़ करेंगे, इसको डिलीट किया। डिलीट करने के बाद अब हम यहाँ पे सेकंड ऑप्शन को लेंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पे फील्ड को सिलेक्ट करेंगे। ये सिलेक्ट की, सिलेक्ट करने के बाद डेटा टाइप पे जाएंगे, data validation यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद data validation यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे सभी को यहाँ पे क्लियर करेंगे। ये क्लियर किया, क्लियर करने के बाद यहाँ पे अलाउ यहाँ पे दिया गया है, अलाउ पे यहाँ पे हम होल नंबर इसको लेंगे, ये होल नंबर यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे बिटवीन, तो बिटवीन यहाँ पे दिया गया है, लेकिन बिटवीन की जगह यहाँ पे हम करेंगे नॉट बिटवीन। नॉट बिटवीन में मिनिमम वैल्यू हम यहाँ पे रखेंगे 25, ये 25। इसके बाद मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पे 50, ये 50। इसके बाद यहाँ पे हम ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद आप देखो यहाँ पे हमने 25 ये भरा, एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे ये मैसेज आ रहा है कि ये वैल्यू मैच नहीं कर रही है। तो 25 से लेके 50 तक कोई भी वैल्यू जो हम यहाँ पे एंटर करेंगे वो वैल्यू यहाँ पे एरर शो करेगी। इसके अलावा जितनी भी वैल्यू यहाँ पे हम एंटर करेंगे उसको यहाँ पे ये ले लेगा। जैसे सपोज करो यहाँ पे हमने रीट्राई किया और यहाँ पे 25 की जगह 22 ये लिखा, एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे कोई भी एरर मैसेज नहीं आया, क्योंकि हमने जो data validation लगाया हुआ है वो नॉट बिटवीन और नॉट बिटवीन जो लगाया हुआ है वो 25 से लेके 50 तक लगाया हुआ है कि 25 से लेके 50 तक जितनी भी एज है वो यहाँ पे एंटर ना हो और जो इसके अलावा यहाँ पे हम एज एंटर करें वो यहाँ पे एंटर कर लें। जैसे सपोज करो हमने यहाँ पे 50 ये एज एंटर की, इसके बाद एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे ये देखो मैसेज शो कर रहा है कि ये वैल्यू मैच नहीं कर रही है, रीट्राई किया। अब इसकी जगह हमने यहाँ पे 51 एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे एरर नहीं आ रही है। तो नॉट बिटवीन का मतलब ये होता है कि जो वैल्यू हमने मिनिमम और मैक्सिमम भरी हुई है उसके बीच में जो भी वैल्यू है वो यहाँ पे एंटर नहीं करेगा। इसके बाद इन वैल्यू को डिलीट करते हैं, ये ये वैल्यू डिलीट की, इसके बाद फिर से इसको सेलेक्ट किया। ये सेलेक्ट करने के बाद डेटा टाइप पे जाएंगे और डेटा टाइप पे जाने के बाद data validation यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये data validation आ जाएगा। यहाँ पे हम क्लियर ऑल, क्लियर ऑल पे क्लिक करने के बाद ये यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। अलाउ यहाँ पे हमने होल नंबर यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे डेटा में हमने कर लिया बिटवीन, नॉट बिटवीन, इसके बाद है इक्वल टू। इक्वल टू को हम यहाँ पे लेंगे, यहाँ पे इक्वल टू पे क्लिक किया। इक्वल टू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिया गया वैल्यू कि हम यहाँ पे वैल्यू भरेंगे कि जो इक्वल टू है, जैसे सपोज करो हमने यहाँ पे 50 भर दिया कि जिसकी एज 50 है वही यहाँ पे एंटर हो, बाकी वैल्यू एंटर ना हो। तो यहाँ पे 50 भरा, इसके बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद अब देखो यहाँ पे हमने एज भरी 50, 50 भरी, ये एज यहाँ पे आ जाएगी। ये देखो एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे कोई भी एरर मैसेज नहीं आया। लेकिन 50 के अलावा जो भी यहाँ पे एज हम भरेंगे वो एज यहाँ पे नहीं आएगी। ये देखो यहाँ पे सपोज करो हमने 51 ये लिखा, एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे एरर आ गया। इसके बाद जब हम यहाँ पे रिट्राई करेंगे, रिट्राई करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे 49, 49 लिखने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये वैल्यू भी यहाँ पे एरर मैसेज शो करेगी। ये देखो एंटर प्रेस किया तो यहाँ भी ये एरर आ गई। 50 के अलावा कोई भी वैल्यू अगर हम यहाँ पे भरेंगे तो उसको यहाँ पे नहीं लेगा, क्योंकि हमने data validation में ऑप्शन लिया हुआ है इक्वल टू। अब हम अगले ऑप्शन को लेंगे, इसके लिए हम यहाँ पे रेंज सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद डेटा टैब पे गए, data validation यहाँ पे क्लिक किया, data validation डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। इसके बाद क्लियर ऑल यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अलाउ यहाँ पे दिया गया है एनी वैल्यू, तो यहाँ पे हम लेंगे होल नंबर, ये यहाँ पे सेलेक्ट किया। इसके बाद डेटा पे हमने मोर बटन पे क्लिक किया। मोर बटन पे क्लिक करने के बाद हमने यहाँ पे कर लिया है between, not between, equal to, equal to के बाद यहाँ पे not equal to, not equal to ये ऑप्शन हम यहाँ पे लेंगे। यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद जो वैल्यू हम यहाँ पे भरेंगे वो वैल्यू हम इंसर्ट नहीं कर सकते, बाकी सभी वैल्यू यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे सपोज करो हमने वैल्यू भरी 50, ये 50 भरी। 50 भरने के बाद जब हम ओके पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो एज में जब हम यहाँ पे 50 भरेंगे तो ये एरर मैसेज शो करेगा। ये देखो यहाँ पे हमने 50 भरा, 50 भरने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ये देखो ये एरर मैसेज यहाँ पे शो कर रहा है। तो 50 के अलावा जो भी एज यहाँ पे हम भरेंगे वो एज यहाँ पे आ जाएगी। तो इसको रीट्राई करते हैं, यहाँ पे हम भरते हैं 55, एंटर प्रेस किया, ये देखो यहाँ पे एज आ गई। इसके बाद यहाँ पे 40 किया, एंटर प्रेस किया, ये एज यहाँ पे आ गई। इसके बाद 45 किया, एंटर किया, ये एज यहाँ पे आ गई। तो 50 के अलावा जो भी एज यहाँ पे हम भरेंगे वो एज यहाँ पे आती जाएगी। इसके बाद इसको डिलीट करते हैं, ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद अब हम अगले ऑप्शन को लेंगे, तो फिर हम ये रेंज को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद डेटा टैब पे जाएंगे, data validation यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसमें क्लियर ऑल यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद अलाउ यहाँ पे क्लिक करेंगे और होल नंबर यहाँ पे क्लिक करेंगे। डेटा पे अगला ऑप्शन हम यहाँ पे लेंगे ग्रेटर देन, तो यहाँ पे हम ग्रेटर देन पे क्लिक करेंगे। मिनिमम वैल्यू यहाँ पे भरेंगे, तो मिनिमम वैल्यू सपोज करो हमने यहाँ पे भरी 20, ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो 20 से ज़्यादा वैल्यू जो भी हम भरेंगे वो यहाँ पे आएंगी, नीचे वैल्यू उनको यहाँ पे भरेंगे तो वो वैल्यू यहाँ पे नहीं आएगी। सपोज करो हम यहाँ पे 25 एज यहाँ पे भरते हैं, ये 25 एज भरी, एंटर प्रेस किया तो ये देखो एज यहाँ पे आ गई। लेकिन जब हम 20 से नीचे वाली एज को यहाँ पे इंसर्ट करेंगे तो वो एज यहाँ पे नहीं आएगी। ये देखो जैसे सपोज करो हमने यहाँ पे 18 लिया, एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे रीट्राई, यहाँ पे ये वैल्यू मैच नहीं कर रही है, क्योंकि हमने जो यहाँ पे कंडीशन लगाई हुई है वो 20 से ग्रेटर देन है। 20 से ऊपर जितनी भी वैल्यू हम लिखते जाएंगे वो वैल्यू यहाँ पे बिना एरर के आती जाएंगी, और 20 से नीचे जो भी एज यहाँ पे हम इंसर्ट करेंगे वहाँ पे हमें एरर मैसेज आएगा। जैसे सपोज करो रीट्राई किया, यहाँ पे हमने भरा 50, ये एज हमने भरी, एंटर प्रेस किया, ये भी आ गई। अगर यहाँ पे हम भरेंगे 14, एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे एरर आ गई। इसके बाद इसको कैंसिल करते हैं, ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद अब अगला ऑप्शन हम यहाँ पे लेंगे। इसके लिए फिर से इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद डेटा टैब पे जाएंगे, data validation, ये data validation dialogue box आ जाएगा। यहाँ पे क्लियर ऑल यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये सारा क्लियर हो जाएगा। इसके बाद फिर सेटिंग टाइप के यहाँ पे अलो में जाएंगे और यहाँ पे होल नंबर यहाँ पे क्लिक करेंगे। डेटा के यहाँ पे अगला ऑप्शन लेंगे, यहाँ पे दिया गया है लेस देन, यहाँ पे क्लिक किया। तो इसके बाद यहाँ पे मैक्सिमम है, तो मैक्सिमम यहाँ पे हम वैल्यू भरेंगे 100, यहाँ पे 100 भरी। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। अब देखो जब हम यहाँ पे 100 से ऊपर कोई भी एज यहाँ पे इंसर्ट करेंगे तो वहाँ पे एरर मैसेज शो होगा, और 100 से नीचे जो भी एज यहाँ पे हम इंसर्ट करेंगे वहाँ पे हमें एरर मैसेज शो नहीं होगा। ये देखो यहाँ पे करके देखते हैं, यहाँ पे हम 102 ये एज यहाँ पे भरी, एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे एरर मैसेज आ गया। इसके बाद रीट्राई करते हैं, यहाँ पे हम भरते हैं 88, एंटर प्रेस किया, ये देखो यहाँ पे एरर नहीं आई। इसके अलावा यहाँ पे 50 भरा, एंटर प्रेस किया, यहाँ भी एरर नहीं आई। लेकिन जब हम यहाँ पे 100 से ऊपर कोई भी वैल्यू इंसर्ट करते हैं तो वहाँ पे एरर मैसेज आ जाएगा। जैसे ही सपोज करो यहाँ पे हमने 105 ये एज यहाँ पे इंसर्ट की, एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे एरर मैसेज आ गया। इसके बाद यहाँ से इसको बंद करते हैं, ये ये बंद किया। बंद करने के बाद यहाँ पे इसको डिलीट करते हैं, ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद ये सेलेक्ट रहने देते हैं। इसके बाद यहाँ पे डेटा टाइप पे जाएंगे, data validation यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद ये इसको क्लियर करेंगे, क्लियर ऑल, अलाउ पे हम होल नंबर, इसके बाद यहाँ पे डेटा पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद अगला जो है ग्रेटर देन और इक्वल टू, इस ऑप्शन को लेंगे कि जिसकी वैल्यू ग्रेटर देन है और इक्वल टू है। यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे हम भरेंगे 50, ये देखो 50 भरा। इसके बाद जब हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे हम 50 या 50 से ऊपर जो भी एज लिखेंगे वहाँ पे एरर नहीं आएगी, और जो एज हम यहाँ पे 50 से कम लिखेंगे वहाँ पे एरर आ जाएगी। इसको करके देखते हैं। यहाँ पे हमने वैल्यू भरी 50, एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे एरर नहीं आई, क्योंकि ग्रेटर देन और इक्वल टू यहाँ पे हमने ऑप्शन सेलेक्ट किया हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे हमने 51 भरा, ये देखो एंटर प्रेस किया, यहाँ भी एरर नहीं आई। इसके बाद जब हम 50 से कम एज भरेंगे वहाँ पे एरर आएगी। जैसे यहाँ पे देखो 49, एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे एरर मैसेज आ गया। अब हम यहाँ पे रिट्राई करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं 88, 88 लिखा, एंटर प्रेस किया, यहाँ भी एरर मैसेज नहीं आया। ये 39 लिखा, एंटर प्रेस किया, यहाँ पे एरर आ गया। तो ये देखो यहाँ पे हमने ऑप्शन सेलेक्ट किया हुआ है ग्रेटर देन इक्वल टू, उसमें हमने वैल्यू सेट की हुई है 50। तो 50 या 50 से ऊपर जो भी वैल्यू हम यहाँ पे इंसर्ट करेंगे उसमें एरर नहीं आएगी, और 50 से कम जितनी भी यहाँ पे एज है वो इंसर्ट करेंगे वहाँ पे हमें एरर मैसेज शो होगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे data validation लगा सकते हैं। इसके बाद ये यहाँ पे इसको बंद करते हैं, इसके बाद इसको डिलीट करते हैं, ये डिलीट किया।
डिलीट करने के बाद इसको फिर से सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद फिर डेटा टैब पे गए, data validation यहाँ पे क्लिक किया, ये data validation dialogue box आ जाएगा। इसमें फिर हम क्लियर ऑल पे क्लिक करेंगे और फिर हम वैसे ही करेंगे अलाउ पे होल नंबर और यहाँ पे डेटा पे हम लास्ट ऑप्शन को करेंगे लेस देन इक्वल टू। तो ये जो लेस देन इक्वल टू है ये अपोजिट है ग्रेटर देन इक्वल टू के। अब देखो हमने 50 से कम वाले चाहिए, 50 या 50 से कम वाले, तो हम इस ऑप्शन को लेंगे। यहाँ पे लेस देन इक्वल टू इसको लिया और यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू जो है हम 50 रखेंगे। ये 50 रखी, 50 रखने के बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे हम भरते हैं 50, ये 50 भरा, एंटर प्रेस किया, ये देखो यहाँ पे कोई भी एरर मैसेज नहीं आया। अब 50 से कम जो भी एज हम यहाँ पे इंसर्ट करेंगे वहाँ पे एरर मैसेज नहीं आएगा। ये देखो यहाँ पे 49 ये भरा, एंटर प्रेस किया, यहाँ भी कोई भी एरर मैसेज नहीं आया। इसके बाद 30 एज भरी, एंटर प्रेस किया, यहाँ भी एरर मैसेज नहीं आया। अब जब हम 50 से ऊपर कोई भी यहाँ पे एज भरेंगे वहाँ पे एरर आ जाएगी। ये देखो यहाँ पे 55, इसके बाद एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे ये एरर मैसेज यहाँ पे आ गया, क्योंकि हमने data validation डायलॉग बॉक्स पे लेस देन इक्वल टू ये सिलेक्ट किया हुआ है और जो मैक्सिमम वैल्यू है वो यहाँ पे रखी हुई है 50। तो 50 से कम जो भी एज हम यहाँ पे इंसर्ट करेंगे वहाँ पे एरर नहीं आएगी और जो 50 से ऊपर जो भी एज हम यहाँ पे लिखेंगे वहाँ पे ये एरर मैसेज आ जाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे data validation लगा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे इसको बंद करते हैं, इसके बाद इसको डिलीट करते हैं, ये डिलीट किया। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि एज को हम यहाँ पे पॉइंट में लिखें, तो पॉइंट में लिखने के लिए सपोज करो यहाँ पे हम एज को पॉइंट में लिखते हैं, जैसे यहाँ पे 22.5 ये एज हमने यहाँ पे लिखी, एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे एरर मैसेज आ गया। तो ये पॉइंट में एज कैसे लिखी जाती है, इसको लिखने के लिए हम यहाँ पे इसको डिलीट करते हैं। अगर हम एज को पॉइंट में लिखना चाहते हैं तो इसके लिए हम यहाँ पे रेंज को सिलेक्ट करेंगे जहाँ पे हमने data validation लगाना है। इसके बाद डेटा टैब पे जाएंगे, डेटा टैब पे जाने के बाद data validation यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये data validation यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे अलाउ यहाँ पे किया हुआ है होल नंबर, तो यहाँ पे हम लेंगे डेसिमल। ये देखो डेसिमल यहाँ पे है। जब हम डेसिमल पे क्लिक करेंगे तो हम कोई भी एज डेसिमल में लिख सकते हैं। यहाँ पे डेसिमल पे क्लिक किया, डेसिमल को सिलेक्ट करने के बाद डेटा पे हम यही रहने देंगे लेस देन इक्वल टू, और मैक्सिमम जो वैल्यू है यहाँ पे हम 50 रहने देंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। अब अगर हमें 22.5 लिखना है तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं, ये देखो जैसे 22.5, इसके बाद एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे एरर मैसेज नहीं आया।
इसके बाद यहाँ पे हम लिखेंगे 25.5, एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ भी एरर मैसेज नहीं आया। तो इस तरह से अगर एज को हमने यहाँ पे पॉइंट में लिखना है तो इस तरह से हम इसको सेट कर सकते हैं। इसके बाद इन वैल्यूज़ को डिलीट करेंगे, ये डिलीट की। इसके बाद अगला जो ऑप्शन है वो है लिस्ट ऑप्शन। लिस्ट ऑप्शन में जो होता है वो यहाँ पे फिल्टर लगता है। अगर हम ये चाहते हैं कि जो लिस्ट है हमें बार-बार लिखनी ना पड़े, हम क्लिक करें वो लिस्ट अपने आप ही आ जाए, या हम लिस्ट में कुछ गलत लिखें तो वो हमें एरर मैसेज शो करे। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, जहाँ पे हमने data validation लगाना है उसको सिलेक्ट करेंगे। ये सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पे डेटा टाइप पे जाएंगे। डेटा टाइप पे जाने के बाद data validation यहाँ पे क्लिक करेंगे। data validation पे क्लिक करने के बाद data validation dialogue box आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पे हम सेटिंग में जाएंगे और सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे अलाउ, यहाँ पे हम मोर बटन पे क्लिक करेंगे। मोर बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमने किया होल नंबर, डेसिमल, इसके बाद है लिस्ट। तो यहाँ पे हमने लिस्ट पे क्लिक किया, ये हमने लिस्ट यहाँ पे सिलेक्ट की। यहाँ पे नीचे दिया गया सोर्स, तो सोर्स पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जहाँ पे लिस्ट रखी हुई है उसको हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। तो ये लिस्ट हमने यहाँ पे रखी हुई है, जैसे ये मेल और ये फीमेल है, ये लिस्ट हमने यहाँ पे बना के रखी हुई है, इसको सिलेक्ट करेंगे। ये लिस्ट सेलेक्ट की, ये लिस्ट सेलेक्ट करते ही यहाँ पे आ जाएगी। आने के बाद हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये फिल्टर बन के आ जाएगा। तो ये जो फिल्टर है ये यहाँ पे लिस्ट बन के आ गई है। जितनी लिस्ट हमने सेलेक्ट की हुई है उतनी लिस्ट यहाँ पे आ गई है। ये देखो मोर बटन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ये लिस्ट यहाँ पे पड़ी हुई है, एक में मेल लिखा हुआ है, एक में फीमेल। अब हम जिसके ऊपर क्लिक करेंगे वही यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो जैसे मेल चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया है, ये मेल आ गया। इसके बाद नीचे क्लिक किया, यहाँ पे फीमेल चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया, ये फीमेल आ जाएगा। या अगर सपोज करो यहाँ पे हमने मेल, ये स्पेलिंग गलत लिखी हुई है, ये हमने यहाँ पे स्पेलिंग लिखी, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे, ये एंटर प्रेस किया, ये देखो यहाँ पे एरर मैसेज आ गया। यहाँ पे स्पेलिंग गलत लिखी हुई है तो ये हमें यहाँ पे एरर मैसेज बता रहा है। तो इसको हम यहाँ से सही कर सकते हैं, रीट्राई करो। इसके बाद यहाँ पे अगर हम लिखेंगे M A L E, enter press किया तो ये लिस्ट यहाँ पे सही हो जाएगी। इसके बाद फिर यहाँ पे अगर फीमेल यहाँ पे क्लिक करना है तो यहाँ पे क्लिक किया, फीमेल पे क्लिक किया, ये फीमेल यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरह से data validation पे हम यहाँ पे कोई भी अगर हमें लिस्ट बनानी है तो इस तरह से हम यहाँ पे लिस्ट बना सकते हैं। इसके बाद इसको डिलीट करते हैं, ये, ये डिलीट किया। इसके बाद data validation पे हम अगले ऑप्शन को करेंगे date ऑप्शन। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, जहाँ पे हमने data validation अप्लाई करना है वहाँ पे हम रेंज को सिलेक्ट करेंगे। ये रेंज सेलेक्ट की।
सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद डेटा टाइप पे जाएंगे, DATA VALIDATION यहाँ पे क्लिक करेंगे। DATA VALIDATION पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेटिंग में अलाउ पे अगला जो ऑप्शन है यहाँ पे date का है, यहाँ पे date पे क्लिक किया। Date पे क्लिक करने के बाद डेटा पे यहाँ पे हम बिटवीन इसको रहने देंगे। इसके बाद स्टार्ट date पे हम यहाँ पे date लिखेंगे, जैसे यहाँ पे जनवरी, इसके बाद date आ गई, जैसे यहाँ पे थ्री date है। इसके बाद यहाँ पे ईयर, ये हमने यहाँ पे ईयर भरा। इसके बाद यहाँ पे एंड date, एंड date जो है यहाँ पे ये देखो जनवरी ये भरा हमने। इसके बाद date जैसे ट्वेंटी है, ट्वेंटी date भरी। इसके बाद ईयर, ये ईयर भरा। तो ये देखो यहाँ पे स्टार्ट date हमने भरी हुई है तीन जनवरी और यहाँ पे एंड date जो है यहाँ पे ट्वेंटी जनवरी ये यहाँ पे भरी हुई है। इसके बाद जब हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे तो ओके पे क्लिक करने के बाद क्या होगा, तीन से कम या बीस से ऊपर जो भी हम यहाँ पे date भरेंगे उसमें एरर आएगी। इसको करके देखते हैं। यहाँ पे ओके पे क्लिक किया, ओके पे क्लिक करने के बाद अब देखो यहाँ पे हम date भरेंगे, ये date हमने यहाँ पे भरी, तो ये date हमने भरी तो जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे एरर शो करेगा। ये देखो एंटर प्रेस किया तो ये यहाँ पे एरर शो कर रहा है, क्योंकि ये जो date है ये मैच नहीं कर रही है, क्योंकि हमने यहाँ पे थर्ड जनवरी से स्टार्ट किया हुआ और ट्वेंटी जनवरी तक लिया हुआ है, एंड date ट्वेंटी जनवरी है। तो यहाँ पे ये फर्स्ट जनवरी है, तो इसीलिए यहाँ पे ये एरर शो कर रहा है। जब हम यहाँ पे इसको यहाँ पे बंद करते हैं और यहाँ पे हम लिखते हैं जैसे ये date हमने यहाँ पे भरी, भरने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे एरर नहीं आएगी। ये देखो एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे कोई भी एरर नहीं आई। इसके बाद फिर हम यहाँ पे कोई और date भरते हैं, जैसे ये date हमने यहाँ पे भरी, एंटर प्रेस करेंगे तो इसमें भी कोई भी एरर नहीं आएगी। ये देखो एंटर प्रेस किया तो यहाँ भी कोई भी एरर नहीं आई। अगर हम यहाँ पे ट्वेंटी जनवरी से ज़्यादा यहाँ पे कोई date भरेंगे तो उसमें एरर आएगी। ये करके देखते हैं, यहाँ पे हमने भरा तो ये date हमने यहाँ पे भरी, तो यहाँ पे हमने डे जो है ट्वेंटी से ऊपर लिया हुआ है, तो यहाँ पे जो है हमें एरर शो करेगा, क्योंकि हमने जो date सेट की हुई है वो स्टार्ट date है थ्री और एंड date है ट्वेंटी, तो ये ट्वेंटी से ऊपर है। जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो यहाँ पे एरर मैसेज शो करेगा, क्योंकि date में हमने यहाँ पे DATA VALIDATION लगाया हुआ है, तो इसीलिए ये हमें यहाँ पे एरर शो कर रहा है। इसके बाद यहाँ पे इसको बंद करते हैं। बंद करने के बाद अगले ऑप्शन को हम यहाँ पे करेंगे, वो है time ऑप्शन। तो time ऑप्शन पे हम DATA VALIDATION लगाएंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये रेंज को सिलेक्ट करेंगे, ये रेंज सेलेक्ट की।
सेलेक्ट करने के बाद फिर हम यहाँ पे डेटा टैब पे जाएंगे, data validation यहाँ पे क्लिक करेंगे। Data validation पे क्लिक करने के बाद ये data validation dialogue box यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पे हम सेटिंग टैब पे जाएंगे। इसके बाद अलाउ यहाँ पे अगले ऑप्शन को करेंगे, वो आए यहाँ पे time. तो यहाँ पे हम time ऑप्शन को लेंगे। यहाँ पे time पे क्लिक किया। Time पे क्लिक करने के बाद डेटा पे हम यहाँ पे बिटवीन ही रखेंगे। तो अब हम यहाँ पे स्टार्ट time और एंड time इसके बीच में यहाँ पे data validation लगाएंगे। तो स्टार्ट time पे यहाँ पे हम नाइन ए एम ये लिखेंगे, ये नाइन ए एम लिखा और एंड time यहाँ पे हम इलेवन ए एम ये लिखा। तो data validation पे हमने start time nine A M लिखा और एंड time इलेवन ए एम लिखा। ये time हमने यहाँ पे सेट कर दिया। सेट करने के बाद अब जब हम time लिखेंगे और जो time हम नाइन ए एम से लेके इलेवन ए एम तक लिखेंगे उसमें कोई भी एरर नहीं आएगी। और जो time हम नाइन ए एम से कम या इलेवन ए एम से ज़्यादा लिखेंगे उसमें एरर आएगी। ये देखो करके देखते हैं। ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे time पे हम लिखेंगे नाइन ए एम ये लिखा, एंटर प्रेस किया। एंटर प्रेस करने पे ये देखो कोई भी एरर यहाँ पे हमें नहीं आई। अब यहाँ पे हम एट ए एम ये लिखेंगे, ये देखो एट ए एम ये लिखा, एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे एरर आ जाएगी। ये देखो एंटर प्रेस किया तो ये एरर मैसेज यहाँ पे आ जाएगा। क्यों आया? क्योंकि हमने जो स्टार्ट time लिखा हुआ है वो नाइन ए एम लिखा हुआ है, यहाँ पे हमने data validation अप्लाई किया हुआ है, तो इसीलिए यहाँ पे ये हमें एरर आ गई। इसके बाद यहाँ पे इसको कैंसिल करते हैं। इसके बाद अगर हम यहाँ पे टेन ए एम ये लिखेंगे, एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ भी एरर नहीं आएगी। ये देखो एंटर प्रेस किया तो यहाँ भी एरर नहीं आई। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे इलेवन ए एम लिखेंगे, ये देखो इलेवन ए एम, इसके बाद एंटर प्रेस किया तो यहाँ भी एरर नहीं आई। अगर हम यहाँ पे इलेवन ट्वेंटी लिखेंगे, ये देखो ये time अगर हम यहाँ पे लिखेंगे तो यहाँ पे एरर आ जाएगी। ये देखो करके देखते हैं, एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो एरर मैसेज यहाँ पे आ गया, क्योंकि time जो है एंड time जो है यहाँ पे इलेवन ए एम है, इलेवन से हमने ज़्यादा यहाँ पे लिख दिया है, तो इसीलिए यहाँ पे हमें ये एरर मैसेज शो कर रहा है। तो हमें जो time है वो नाइन ए एम से लेके इलेवन ए एम के बीच में ही लिखना है। तो जो time हम यहाँ पे नाइन ए एम से लेके इलेवन ए एम तक भरेंगे उसमें कोई भी एरर नहीं आएगी, और जो time हम नाइन ए एम से कम या इलेवन ए एम से ज़्यादा लिखेंगे वहाँ पे एरर आ जाएगी, क्योंकि हमने time में data validation लगाया हुआ है। तो इसके बाद यहाँ पे इसको बंद करते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे हम time में भी data validation लगा सकते हैं। इसके बाद हम इस सारी डेटा को डिलीट करेंगे। ये सारा डेटा यहाँ से डिलीट किया। अब हम यहाँ पे डेटा टैब पे जाएंगे।
डेटा टैब पे जाने के बाद Data Validation, इसके बाद यहाँ पे ये Data Validation यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे कोई वैल्यू सेट करते हैं, जैसे यहाँ पे अलो पे हमने होल नंबर यहाँ पे लिखा और यहाँ पे डेटा पे बिटवीन ये सेट किया। सेट करने के बाद यहाँ पे मिनिमम वैल्यू जो है हमने यहाँ पे 18 ये भरा और जो मैक्सिमम यहाँ पे वैल्यू है वो यहाँ पे हमने 100 ये भरी। भरने के बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एज जो है, जब हम यहाँ पे 18 से लेके 100 तक भरेंगे तो हमें एरर नहीं आएगी। अगर हम यहाँ पे एज 18 से कम भरेंगे तो यहाँ पे हमें एरर आएगी, या 100 से ऊपर भरेंगे तब भी हमें एरर आएगी। ये करके देखते हैं। ये देखो यहाँ पे हमने एज भरी 17। 17 भरने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो यहाँ पे एरर मैसेज आ गया। तो ये जो एरर मैसेज है ये बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे आता है। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो एरर मैसेज है ये हम अपने हिसाब से बनाएं, तो इसको करने के लिए यहाँ पे इसको बंद किया। बंद करने के बाद डेटा टैब पे जाएंगे, Data Validation यहाँ पे क्लिक करेंगे। Data Validation पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये जो सेटिंग है, सेटिंग के ये जो सेकंड नंबर वाला है ये है input message. जो मैसेज है हम ये चाहते हैं कि जो हम लिखे उस हिसाब से मैसेज बन के आए, तो यहाँ पे हम सेकंड टैब पे क्लिक करेंगे, input message यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिया गया है टाइटल। तो टाइटल यहाँ पे हम कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पे लिखेंगे हम इंफॉर्मेशन। ये इंफॉर्मेशन हमने टाइटल पे लिख दिया और input message यहाँ पे हम लिखेंगे इंटर एज। ये input message पे हमने इंटर एज लिख दिया। लिखने के बाद जब हम ओके पे क्लिक करेंगे तो जो एरर मैसेज है हमें ये मैसेज शो करेगा। ये देखो ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद अब देखो, ये देखो यहाँ पे हमारा कर्सर है, यहाँ पे हमने क्लिक किया तो ये देखो यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें ये मैसेज शो कर रहा है इंफॉर्मेशन और यहाँ पे इंटर एज। अब हम जिस भी सेल के ऊपर क्लिक करेंगे ये हमें मैसेज शो करेगा। ये देखो दूसरे पे क्लिक किया, ये इंफॉर्मेशन इंटर एज, तीसरे पे क्लिक किया, फिर हमें ये input message शो कर रहा है। तो इस तरह से हम अगर input message ये बनाना चाहते हैं तो इसको हम यहाँ पे बना सकते हैं। input message के बाद अब हम अगले टैब को करेंगे, वो है error alert. तो ये क्या होता है, इसको करके देखते हैं। जैसे पहले इसको यहाँ पे डिलीट करते हैं, यहाँ पे डेटा टैब पे जाएंगे और यहाँ पे Data Validation यहाँ पे क्लिक किया, ये data validation dialogue box यहाँ पे आ जाएगा। इसमें हम ये सेटिंग में यही भरेंगे, जैसे होल नंबर, यहाँ पे बिटवीन, यहाँ पे मिनिमम वैल्यू 18 और मैक्सिमम वैल्यू 100 भरेंगे। यहाँ पे input message इसको हम यहाँ से डिलीट कर देंगे, टाइटल और input message इसको डिलीट कर देंगे। अब हम थर्ड टैब को करेंगे, वो है error alert.
यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारे पास स्टाइल दिया गया है, इसमें मोर बटन पे क्लिक करेंगे तो मोर बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे फर्स्ट पे दिया हुआ है स्टॉप, सेकंड पे है वार्निंग और थर्ड पे है इन्फॉर्मेशन। अब हम इन तीनों को करेंगे तो पहले करते हैं स्टॉप को। यहाँ पे स्टॉप पे क्लिक किया, इसके बाद कुछ भी टाइटल यहाँ पे लिखेंगे, जैसे इनवैलिड डाटा ये लिखेंगे। ये इनवैलिड डाटा ये हमने यहाँ पे लिखा। लिखने के बाद एरर मैसेज यहाँ पे लिखेंगे हम इंसर्ट करेक्ट एज, ये लिख दिया। लिखने के बाद जब हम ओके पे क्लिक करेंगे तो जो एरर मैसेज आएगा उसमें ये मैसेज आएगा इंसर्ट करेक्ट एज। ये करके देखते हैं। ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो एज, यहाँ पे हम जब 17 ये भरेंगे तो यहाँ पे एरर मैसेज आएगा। ये देखो एंटर पे क्लिक किया तो एंटर पे क्लिक करते ही हमारे पास ये देखो जो हमने यहाँ पे लिखा था इंसर्ट करेक्ट एज, ये यहाँ पे आ गया। तो स्टॉप में ये हमें ये मैसेज शो करेगा इंसर्ट करेक्ट एज। इसके बाद यहाँ पे इसको बंद करते हैं। बंद करने के बाद अब हम सेकंड ऑप्शन को लेंगे। तो इसके लिए यहाँ पे हम डेटा टैब पे जाएंगे, data validation यहाँ पे क्लिक करेंगे। data validation पे क्लिक करने के बाद error alert टैब में सेकंड जो है वो है वार्निंग। यहाँ पे वार्निंग पे क्लिक करेंगे तो वार्निंग ऑप्शन यहाँ पे हमने सेलेक्ट कर लिया। इससे क्या होता है, अगर हमें कोई वैल्यू चाहिए तो हम यस पे क्लिक करेंगे, अगर हमें कोई वैल्यू नहीं चाहिए तो हम नो पे क्लिक करेंगे। तो वार्निंग में ये यहाँ पे सेट होता है। तो इसके लिए यहाँ पे टाइटल पे हम यही रहने देंगे इनवैलिड डाटा, एरर मैसेज पे इंसर्ट करेक्ट एज यही रहने देंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। जब हम यहाँ पे 17 ये लिखेंगे, ये 17 ये लिखा, जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये हमें मैसेज में यस या नो पूछेगा। ये देखो एंटर प्रेस किया तो एंटर पे क्लिक करते ही हमारे पास ये मैसेज आ जाएगा जिसमें यहाँ पे दिया गया है इंसर्ट करेक्ट एज और यहाँ पे कंटिन्यू यहाँ पे दिया गया है यस। अगर हम यहाँ पे यस पे क्लिक करेंगे तो जो वैल्यू हमने लिखी हुई है वही रहेगी। अगर हम नो पे क्लिक करेंगे तो हम कोई और वैल्यू यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे यस पे क्लिक करते हैं। तो यस पे क्लिक करते ही ये देखो यहाँ पे 17 वैल्यू ही रही। इसके बाद फिर हम यहाँ पे जाएंगे, डेटा टैब पे जाएंगे। इसके बाद data validation यहाँ पे क्लिक करेंगे। data validation पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे डेटा वैलिडेशन डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। डायलॉग बॉक्स पे यहाँ पे error alert यहाँ पे स्टाइल पे दिया हुआ है वार्निंग, तो यहाँ पे हम थर्ड ऑप्शन को लेंगे इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे क्लिक किया। इन्फॉर्मेशन यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये टाइटल हम यही रहने देंगे। इसके बाद एरर मैसेज ये भी यही रहने देंगे। यहाँ पे ये जो सेटिंग में ये रूल लगे हुए हैं इनको भी यही रहने देंगे। इसके बाद error alert यहाँ पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम एज इंसर्ट करेंगे 17।
तो सेवनटीन एज क्लिक करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे ये हमें केवल मैसेज बताएगा कि इंसर्ट करेक्ट एज। तो इन्फॉर्मेशन क्या करता है, ये हमें केवल मैसेज शो करता है कि इंसर्ट करेक्ट एज। जब हम यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देते हैं तो ये इस एज को ले लेता है। ये देखो ओके पे क्लिक किया तो ये एज यहाँ पे आ गई। तो इन्फॉर्मेशन का मतलब यही होता है कि ये केवल हमें इन्फॉर्मेशन देता है कि हमने ये जो एज भरी हुई है गलत है कि सही है। तो इस वीडियो में हमने data validation को बहुत ही डिटेल से जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।